हेलो स्टूडेंट्स, इसके पहले आपको एक लेक्चर इसका जो है फर्स्ट यूनिट का एक लेक्चर ऑलरेडी मैं लगा चुका हूँ, जिसमें आपको बताया गया था कि जो चार्जेस होते हैं वो क्या होते हैं, उनके एक्सपेरिमेंट्स क्या हैं, पॉजिटिव चार्ज क्या है, नेगेटिव चार्ज क्या है। मतलब हमने कुछ बेसिक्स टर्म्स की यहाँ पे बात करी थी, ठीक है। अब यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप है क्या, ये कैसे वर्क करता है, एग्जैक्टली है क्या। तो यहाँ पे आप सब देख रहे हैं कि एक एपरेटस है जो कि यूज़ होता है detect the presence of charge. मतलब जैसे मैं, मेरे पास कोई एक, कहना चाहिए एक सब्सटेंस है, उसमें हमें देखना है कि चार्ज हैं या नहीं है। अब हमने चार्ज दो टाइप के चार्ज पढ़े थे, ध्यान होगा आपको कि we have studied about the two type of charges, positive charge and negative charge. अब कोई भी जो सब्सटेंस है उसमें चार्ज प्रेजेंट है या नहीं है, चार्ज प्रेजेंट है या नहीं है, तो उससे उसको डिटेक्ट करने के लिए इलेक्ट्रोस्कोप का हम यूज़ करते हैं और साथ ही साथ उसके नेचर को भी बताता है कि उसका नेचर कैसा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये इसका बेसिकली अगर हम कहें कि जो इलेक्ट्रोस्कोप है वो क्या है, ये इसमें क्लियर है। एक बार फिर से देखते हैं कि एक ऐसा एपरेटस जो कि चार्ज की प्रेजेंस को बताता है, किसकी प्रेजेंस को बताता है, किसी सब चार्ज और उसका नेचर क्या है, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं कि कंस्ट्रक्ट कैसे होगा, कैसे बनेगा, इसको कैसे हम बना सकते हैं और आप लोग भी इसको घर पे बनाने का ट्राई कर सकते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन, है ना। चलिए तो यहाँ पे आप जैसे डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एक जो डायग्राम है गोल्ड लीफ जो है इलेक्ट्रोस्कोप की, वो कंसिस्ट है इस फिगर में, जिसमें हमें क्या चाहिए पड़ता है, एक ग्लास वेसल, ध्यान रहे एक glass vessel fitted with cork, एक ये ग्लास वेसल हो गया, ये कॉर्क हो गया, fitted with cork, the cork has hold through with metallic rod. यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक ये मेटालिक रॉड है, यहाँ पे metallic rod is inserted to the gold foils are fixed at lower end. Lower end में आप देख रहे हैं यहाँ पे दो गोल्ड लीफ यहाँ पे जो हैं, ये जो गोल्ड लीफ हैं वो लोअर एंड पे फिक्स्ड हैं, ठीक है। Inserted to the gold foils are fixed at the lower end of the rod and metallic dice is fitted at the upper end. एक मेटेलिक डाइस जो है कि अपर एंड पर इसके फिट है। टू इंक्रीज द सेंसिटिविटी, मतलब इस जो ज़्यादा सेंसिटिव हो उसको सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए इसके नीचे वाले पार्ट में इनर साइड्स पे क्या करते हैं हम टिन लगा देते हैं, टिन फॉइल। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये टिन फॉइल्स यहाँ पे कनेक्टेड हैं। तो ये इसका कुछ क्या है, कंस्ट्रक्शन है। एक बार फिर से देख लेते हैं ये क्या है, कॉर्क है, ठीक है, एक कॉर्क सॉरी जो है ग्लास वेसल है, ग्लास वेसल के ऊपरी पार्ट में यहाँ पे कॉर्क कनेक्टेड है। कॉर्क, अब कॉर्क के थ्रू यहाँ पे एक मेटेलिक रॉड है, मेटेलिक रॉड के नीचे जो है आपके यहाँ पे दो गोल्ड फॉइल्स कनेक्टेड हैं, उसके ऊपर एक मेटेलिक डाइज है और इसकी सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो क्या है यहाँ पे टिन फॉइल्स यहाँ पे कनेक्टेड हैं। तो ये इसका होगा क्या, कंस्ट्रक्शन, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम बात करेंगे ये वर्क कैसे करेगा, कैसे हम इसको डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या है, इसकी वर्किंग, कैसे ये वर्क करेगा, ये इसकी वर्किंग की बात यहाँ पे हम करने वाले हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आप ध्यान से देखें, जैसे आप देख रहे हैं कि when a charge body is brought closer the touch the dies of the gold leaf. यहाँ से ध्यान से देखें, जब हम कोई जो चार्ज बॉडी है, मतलब जिसकी, जिस पर हमें प्रेजेंस का चार्ज के जो प्रेजेंस है वो डिटेक्ट करना है, उसको हम क्या करते हैं, डाइस के पास लेके आते हैं। किसके पास लेके आते हैं, डाइस के। मतलब जैसे मान लो मैं कहूँ कि यहाँ पे हमें क्या करना है कि एक पर्टिकुलर ये कोई मैटर है या कोई भी सब्सटेंस है, इस पे हमें प्रेजेंस फाइंड करना है चार्ज की, तो हम क्या करेंगे, इसको डाइस के क्लोज लेके आएँगे। किसके क्लोज लेके आएँगे, डाइस के क्लोज लेके आएँगे। तो जैसे ही हम डाइस के क्लोज लेके आएँगे गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप के, then charge is transfer through a metallic rod. अब ये जो चार्ज हैं वो किसके थ्रू ट्रांसफर होने लगेंगे, मेटेलिक रॉड के थ्रू यहाँ पे ट्रांसफर होने लगेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो भी हम मैटर यहाँ पे लेके आए थे, तो ये चार्ज कहाँ ट्रांसफ़र होने लगेंगे, इस रॉड के थ्रू यहाँ पे, यहाँ तक ट्रांसफ़र हो जाएँगे। अब यहाँ जब ट्रांसफ़र होंगे तो अब देखो दोनों लीफ एक जैसी हैं, तो अब सेम चार्ज आएँगे, यहाँ पे सेम चार्ज आएँगे ना, तो सेम चार्ज में क्या होता है, सेम चार्ज में क्या होता है, रिपल्सन। क्या होता है, रिपल्सन। यहाँ पे हम देखेंगे तो क्या होता है, रिपल्सन होता है। तो यहाँ पे ये जो रो-, जो फॉइल्स हैं वो दूर जाने लगेंगी, जो गोल्ड फॉइल्स हैं वो कैसे जाने लगेंगे, एक दूसरे से दूर हटेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये कैसे हटेंगे, एक दूसरे के दूर हटने लगेंगे। तो since both the foils have the charge is like nature, so the due to repulsion these foils moves away from each other, more is the charge, more will be the separation between the foil. अब नेचर कैसा होगा, वही चीज़ यहाँ पे मैंने बात करी कि जितना ज़्यादा चार्ज होगा, जितना ज़्यादा चार्ज होगा रिपल्सन उतना ही ज़्यादा होगा। मतलब यहाँ पे जो रिपल्सन होगा वो उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब more the charge, more the charge, more the repulsion, more the charge, more the repulsion. यहाँ पे आपको ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान देनी है कि नंबर ऑफ चार्ज जितने ज़्यादा होंगे हमारे सब्सटेंस में उतना ही ज़्यादा रिपल्सन होगा।
इतना क्लियर है स्टूडेंट्स? अगर किसी भी टाइप के कोई डाउट आते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए या व्हाट्सएप मैसेज के थ्रू आप मुझसे डाउट क्लियर कर सकते हैं। आपको ये नहीं सोचना है कि मैं नहीं पूछ रहा हूँ। देखो, आप पढ़ोगे तो आपसे बनने वाला है, आप नहीं पढ़ोगे तो आपका लॉस है। क्लियर है ना स्टूडेंट्स? तो यहाँ पे आपको वर्किंग क्लियर है सभी को? वर्किंग क्लियर है सभी को? चलिए अच्छी बात है। आप कमेंट के थ्रू आप मुझे बताते जाएं कि कौन कितना पढ़ रहा है, किसको कितने टॉपिक क्लियर हैं, ठीक है ना। चलिए अच्छी बात है। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं next topic, properties of electric charge. Properties, charge की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो कितनी टाइप की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एग्ज़ाम में पूछा जाता है। यहाँ पे एग्ज़ाम में आपको ये पूछा जाएगा प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्ज। ध्यान रहे यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्ज पूछा जाएगा, ठीक है, एग्ज़ाम में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तीन प्रॉपर्टीज़ होती हैं, conservation of charge, quantization of charge और एडिटिविटी ऑफ चार्ज। फिर से देखते हैं, यहाँ पे आपको तीन प्रॉपर्टीज़ याद रखनी है। बेसिक प्रॉपर्टीज़ कितनी होती हैं, conservation of charge, quantization of charge और एडिटिविटी ऑफ चार्ज। तो हम एक एक कर एक जो है एक एक प्रॉपर्टी को क्लियर करते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात आती है यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। नाम से ही समझ में आ रहा है कंजर्वेशन। तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज में क्या होता है, according to the principle of conservation of charge, net charge present in isolated system is always constant. मतलब किसी भी सिस्टम, सिस्टम से मतलब कोई भी एक कहना चाहिए एक मैटर, सब्सटेंस या कोई भी पर्टिकुलर चीज़ें, ठीक है, तो उसमें जो रिमेन्स, जो कहना चाहिए पूरा चार्ज होता है टोटल सिस्टम में, वो कैसा होता है, कैसा होता है, कांस्टेंट। कैसा होता है, कांस्टेंट होता है स्टूडेंट्स, ठीक है। ये तो बात हो गई कंजर्वेशन ऑफ चार्ज की। अब हम कैसे समझेंगे कि कांस्टेंट होता है, तो वो यहाँ पे देखते हैं आप। यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू समझाए, जैसे आपको एक एक्सपेरिमेंट मैंने आपकी फर्स्ट लेक्चर में आपको बताया था, एक बार फर्स्ट लेक्चर जरूर सभी लोग देख लें ताकि ये चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएं आपको, है ना। जब हम एक ग्लास रॉड को किसके साथ, सिल्क क्लॉथ के साथ रब करते हैं, तो क्या होता है, जो रॉड होती है वो पॉजिटिवली चार्ज होती है और जो सिल्क होता है वो नेगेटिवली चार्ज होता है। जो स-, देखो यहाँ पे ग्लास रॉड है वो कैसा, पॉजिटिवली चार्ज, और जो सिल्क है वो कैसा होगा, कैसा चार्ज होगा, नेगेटिवली चार्ज होगा। तो मतलब जितने नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्ज वहाँ पे सरफेस पे, ग्लास रॉड की सरफेस पे प्रोड्यूस होंगे, उतने ही अमाउंट में नेगेटिव चार्ज कहाँ पे प्रेजेंट होंगे, उसकी सिल्क, जो सिल्क है उस पे जो है नेगेटिव चार्ज होगी। तो इससे क्या समझ में आता है कि जो amount of positive charge on the glass rod is found to be Exactly the same as a negative charge. मतलब जितना ज़्यादा, जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। तो हम कह सकते हैं the system of the glass rod and silk which is zero net charge before rubbing still possess zero net charge after rubbing. मतलब चाहे पहले बात करें चाहे बाद में बात करें तो जो टोटल नेट चार्ज होगा वो कैसा होगा, रिमेन्स जीरो होगा। क्लियर है? क्लियर है सभी को? मतलब कांस्टेंट रहा कि नहीं रहा? बिल्कुल रहा। ठीक है, तो मतलब यहाँ पे हम बात करते हैं, हमने बात करी इलेक्ट्रिक चार्ज की, तो सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ चार्ज आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं, यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की यहाँ पे हम बात करेंगे, ठीक है। क्वांटाइजेशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन जरूर आते हैं, स्टूडेंट ध्यान से सुनेंगे। यहाँ से न्यूमेरिकल दो मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाता है, ऑब्जेक्टिव में भी कई बार यहाँ से छोटा सा न्यूमेरिकल के फॉर्म में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज की। तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्या होता है यहाँ पे देखते हैं। It is observe that various experiment that last least charge found on body nature is equal to the electrons or one protons charge which is amount of 4.8 into 10 to the power stat coulomb और 1.6 into 10 to the power minus nineteen coulomb. मतलब यहाँ पे जो चार्ज होता है वो कितना होता है, यहाँ पे इतना याद रखें 1.6 into 10 to the power minus nineteen coulomb. Therefore the charge on electrons is represented by minus E. मतलब इलेक्ट्रॉन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, माइनस ई से, और प्रोटॉन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, प्लस ई से। इतना क्लियर है सभी को, इतना क्लियर है सभी को। चलिए अच्छी बात है। अब जो मेन चीज़ यहाँ पे समझने की वो यहाँ से है, यहाँ से आपको थोड़ा सा ध्यान देना, ये इतना तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये मेन चीज़ यहाँ से याद रखें। The magnitude of all the free charge, जितने भी फ्री चार्ज होते हैं, मैंने अभी आपको बताया था फ्री चार्ज क्या होते हैं, तो जितने भी फ्री चार्ज होते हैं उनका मैग्नीट्यूड हमेशा integral multiple of elementary charge, मतलब जो एलिमेंट्री चार्ज होता है ये होता है, तो उसका कितना मल्टीपल होता है, इंटीग्रल। इंटीग्रल क्या होते हैं आपको पता है, इंटीजर्स वन टू थ्री फोर, मतलब minus one minus two minus three minus four. तो यहाँ पे जो टोटल जो चार्ज होता है वो इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ जो है एलिमेंट्री चार्ज के मल्टीपल के इक्वल होता है, ठीक है ना। तो N E Q is equal to क्या होता है, एन ई। यहाँ पे ई क्या है उसका, एलिमेंट्री चार्ज है ना, और यहाँ पे क्यू जो है वो क्या है, फ्री चार्ज है ऑलवेज, है ना। जो फ्री चार्ज है वो ऑल द फ्री चार्ज, तो क्यू इज इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे आपका, N E हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, one two three minus one minus two minus three dash dash dash. इतना क्लियर है सभी को? क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्लियर है सभी को? यस और नो? चलिए सभी को क्लियर है। अगर डाउट है तो आप पूछते जाएं व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट, थोड़ा सा इसमें और आपको ध्यान देना है कि the magnitude of charge of a body is not continuous but it is always is from the integral multiple of elementary charge. हमेशा क्या होता है, integral multiple of elementary charge होता है। The substance of charge will be E two E three four E, not zero point five E, one point five E, two point five E और थ्री पॉइंट। मतलब अगर हम कहें तो ये तो होते हैं लेकिन ये नहीं होते इस टाइप से, ठीक है। चार्ज, ठीक है, मतलब जो टोटल फ्री चार्ज होते हैं वो इस फॉर्म में आते हैं, ना कि इस फॉर्म में, ठीक है ना। ये आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्वेश्चन की। अब यहाँ पे न्यूमेरिकल ध्यान से देखें। सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन में क्या दिया है, क्वेश्चन में यहाँ पे बोला गया है कि in a substance there is a lack of hundreds electrons. Electrons कितने हैं, हंड्रेड्स। हमें टाइप ऑफ चार्ज बताना है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, हंड्रेड। ई की वैल्यू फिक्स होती है, elementary charge one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। अब हम जानते हैं फॉर्मूला से क्या होता है formula, Q is equal to N E. हमने एन की वैल्यू यहाँ पे पुट करी, एन की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, एन की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, और यहाँ पे ई की जो वैल्यू है वो कितनी है, ई की वैल्यू कितनी है one point six into ten to the power nineteen, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो one point six into the power minus seventeen. Since there is a lack of electron so the charge is positive. ध्यान रहे नेचर क्या है, हमें इलेक्ट्रॉन्स कितने हो रहे हैं, कम ही हो रहे हैं ना, अभी ज़्यादा हो रहे थे अभी कम है, कम है तो मतलब क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कैसे होंगे, पॉजिटिवली चार्ज, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। इतना क्लियर है सभी को, ओके। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि can the substance have the charge of six point zero into ten to the power minus eighteen coulomb, क्या चार्ज इस फॉर्म में हो सकता है, तो हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखें तो Q की वैल्यू कितनी है, Q की वैल्यू कितनी है यहाँ पे गिवन दी गई है, Q की वैल्यू आपको टोटल दी गई है। अब ये चेक करना है कि ये हो सकती है या नहीं हो सकती। Q की वैल्यू ये है, N की E की वैल्यू फिक्स होती ही है, अगर आपको नहीं भी दी जाएगी तो आपको हर बार E की वैल्यू कितनी लेनी है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये आपको हर बार लेनी है, ठीक है। अब यहाँ से फॉर्मूला क्या होता है, Q is equal to, Q is equal to क्या होता है, N E. तो यहाँ से ट्रांसफ़र करेंगे सो एन इज इक्वल टू क्या होगा, क्यू अपॉन ई। क्यू की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, ई की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। अब लेकिन हमने क्या बोला था कि एन कभी भी इस फॉर्म में नहीं हो सकता, ये क्या होगा, हमेशा इंटीग्रल फॉर्म में होगा। किस फॉर्म में होगा, इंटीग्रल फॉर्म में होगा। तो मतलब ये तो इंटीग्रल फॉर्म में है नहीं है, तो मतलब ये जो वैल्यू है वो नहीं हो सकती, एग्जिस्ट नहीं करे। क्लियर है? आपको शाम को टेस्ट होगा, टेस्ट में आपसे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाने हैं और सभी को वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं next additivity of charge. Additivity क्या होता है? एडिशन आप समझते ही हैं कि जितने भी चार्ज होते हैं, the electric charge possess the additive property, मतलब the total electric charge when object is equal to the algebraic sum of electric charge of distributed on a different part of the body और ऑब्जेक्ट। मतलब यहाँ पे क्लियर है आपको कि जितने भी चार्ज होंगे उनका एल्जेब्रिक सम होगा, टोटल सम। मतलब जैसे सपोज एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख रहे हैं कि Q one, Q two, Q three with a charge on a different part of the body. मतलब यहाँ पे हमारे पास एक डिफरेंट डिफरेंट बॉडी में कहीं क्यू वन चार्ज है, कहीं किसी बॉडी पे क्यू टू चार्ज है, कहीं क्यू थ्री चार्ज है, कहीं क्यू फोर है। तो इस तरीके से जो टोटल चार्ज होगा अगर हम उनको ऐड कर सकते हैं तो वो क्या होगा, Q is equal to Q one plus Q two plus Q three. Similarly N one be the number of protons, N two be the number of electrons. तो यहाँ से number of protons, number of electrons मिलके क्या होंगे, ये टोटल चार्ज यहाँ पे बन जाएंगे। एक एग्जाम्पल न्यूमेरिकल के फॉर्म में यहाँ पे एक example, a system consist of charge plus E, minus three, five E और माइनस सेवन ई। तो टोटल चार्ज जो होगा वो क्या होगा, E minus three, five E, minus seven E, मतलब टोटल जो चार्ज होगा वो कितना होगा, माइनस फोर ई। क्लियर है? ये क्या होता है, एडिटिविटी ऑफ चार्ज। क्लियर है सभी को? एडिटिविटी ऑफ चार्ज क्लियर है सभी को? चलिए अच्छी बात है। अब यहाँ पे ध्यान से देखें कि ये आपके दो टॉपिक यहाँ पे मैंने क्लियर करा है। सबसे पहले तो गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, ध्यान से देखें, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप मैंने अभी क्लियर कराया और प्रॉपर्टी करवाएं क्लियर। यहाँ से दोनों से ही टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं, तो ध्यान से इसको पढ़ेंगे। जो भी डाउट्स होंगे आप बेहिचक होके पूछिए मुझसे, कमेंट में आप डालेंगे, मैं आपका कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूँगा। ठीक है, thank you, have a nice day.